राज्य सरकार द्वारा संचालिस सबला और किशोरी सक्ती योजना में शालात यागी छात्राओं को वितरण होने वाले पोशनाहार में करोणों रुपे का घोटाला होने की आशंका है आयोग की शिकायत पर नियंत्रक एवं महालेखा परिक्षक द्वारा प्रदेश भर में जाच की जा रही है इसी के तहट बैतूल जिले में लगबग एक करोड रुपे की गड़बड़ी सीए जी ने पकड़ी है वहीं अन्य जिलों में भी इसी तरह की गड़बड़ियां सामने आने की उम्मीद है रास्ति अबाल अधिकास अन्रक्षन आयोग के अध्यक्ष प्रियंग कानुन्गों ने बताया कि पिछले दिनों ग्रामीन शित्रों के भ्रमन के दौरान आंगन बाड़ियों के रजिस्टर चेक करने पर शालात्यागी छात्राओं को पोशन आहार नहीं मिलने की जानकारी मिली थी इसी के बाद उन्होंने महीला एवं बाल विकास विभाग तथा सिक्षा विभाग से जानकारी हासिल की थी लेकिन इन दौनों विभागों की जानकारी में छात्राओं की संख्या अलग-अलग बताई गई थी उन्होंने बताया कि दौनों विभागों के आंकड़ों में प्रदेश में 1,65,000 छात्राओं का अंतर आ रहा है इसी के बाद उन्होंने प्रदेश के CS सुधी रंजन मोहनती और CAG में शिकायद की थी CAG ने आयोक को भेजी रिपोर्ट में बैतूल में एक करोड रुपे की गड़बड़ी होने की जानकारी दी है तो सुन्हाओvasive प्रदेश डिज़कि इस राओवड़ सुन्हां थैं़ड़ी अर ऴसानकारी धे लिए सुन्हाँ भीलममम प्रतारी प्रतारी